नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं literature एक्सप्लेन। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे william wordsworth की लिखी एक बहुत ही famous poem I travelled among unknown man. दोस्तों, ये एक लव पोयम है जिसे सबसे पहली बार पोयम इन टू वॉल्यूम सन 1807 में पब्लिश कराया गया था। दोस्तों, इस पोयम की एक खास बात है कि ये पोयम बिलोंग करती है लूसी पोयम से और लूसी पोयम में टोटल पाँच poems हैं। ये एकमात्र ऐसी पोयम है जो कि पोयम इन टू वॉल्यूम्स में पब्लिश कराई गई है। इसके अलावा बची चार poems वो Lyrical ballad के सेकेंड एडिशन में पब्लिश कराई गई थी। दोस्तों, wordsworth ने इस पोयम को तब लिखा था जब वो कुछ समय जर्मनी में रह लिए थे। उस समय wordsworth को अपने घर यानी इंग्लैंड की बहुत ज़्यादा याद आ रही थी। तब वे खुद से प्रॉमिस करते हैं कि अगर एक बार वो इंग्लैंड वापस लौटेंगे उसके बाद वे कभी भी इंग्लैंड से बाहर नहीं जाएंगे, और वे कहते हैं कि वे इंग्लैंड से बहुत प्यार करते हैं। इस पोएम की एक खास बात और है कि जो बाकी की चार लूसी poems हैं उनके लिखने के दो साल बाद इसको लिखा गया था, और यही कारण है कि इसका publication poem in two volumes में कराया गया था, क्योंकि इस पोएम को 1801 में कंप्लीट किया गया था। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं I travelled among unknown man by William Wordsworth. Poem की शुरुआती लाइन में पोएट अपने उस ट्रैवल का वर्णन करते हुए कहते हैं कि I travelled among unknown man in lands beyond the sea. मैंने अजनबी या अनजान लोगों के बीच बहुत यात्रा की है। बियॉन्ड the सी, समुद्र के भी पार, अर्थात समुद्र के पार मैंने विदेशी लोगों के बीच में बहुत सी यात्राएं की। Nor England did I know till then what love I bore to thee. Hey England did I know till then, तब तक मैं नहीं जानता था what love I bore to thee, यानी मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ, जब तक कि मैं तुमसे दूर नहीं गया था। 'Tis past that melancholy dream nor I will quit thy shore a second time. Wordsworth उस अपनी ट्रैवल को, अपनी यात्रा को एक मेलंकली ड्रीम का रूप देते हैं और कहते हैं कि ये मेरे बुरे सपने की तरह है और एक बार मेरा सपना ख़त्म हो जाए, मैं अपनी धरती पर वापस आ जाऊं, उसके बाद मैं अपने इंग्लैंड को छोड़कर कभी नहीं जाऊंगा। Nor will I quit shore a second time, मैं दोबारा इंग्लैंड को कभी नहीं छोड़ूंगा। For still I seem to love thee more and more, और मैं अभी भी महसूस कर रहा हूँ कि मैं तुम्हें बहुत ही ज़्यादा प्यार करता हूँ। Among thy mountain did I feel the joy of my desire, और जो इंग्लैंड के पर्वत हैं उनके बीच में अपने जॉय ऑफ डिज़ायर यानी मैं अपने इमोशन को महसूस कर सकता था, उनको फील कर सकता था। And she I cherish turn her wheel beside an English fire. और उसके बाद पोएट एक लड़की के बारे में जिक्र करते हैं जो इंग्लैंड की है, कहते हैं कि she I cherished, वह जिससे मैं प्रेम करता था वह स्त्री एक चरखा चलाती है, टर्न हर व्हील्स, एक चरखा चलाती थी, बिसाइड एन English फायर, और आग के पास बैठकर।
Thy mountain showed the night concealed the bower where Lucy played. इस आखिरी स्टैंजा में पोएट एक प्लेस के बारे में बात करते हुए इंग्लैंड की तारीफ करते हैं। वह कहते हैं कि जहाँ पे लूसी खेलती थी, where Lucy played, thy mountain showed the night concealed, यानी दिन उस स्थान को दिखाता था और रात उस स्थान को छुपाता था। द बॉवर, वो स्थान जहाँ पे लूसी खेला करती थी। And thine too is the last green field that Lucy eyes surveyed. अब पोयम के अंत में wordsworth कहते हैं कि ये इंग्लैंड के हरे मैदान हैं जिन्हें लूसी ने अपनी लाइफ में सबसे आखिरी स्थान के रूप में देखा था। द लास्ट ग्रीन फील्ड, वो आखिरी हरे मैदान, दैट लूसी आईज सर्वेड, जिन स्थानों को लूसी ने सबसे आखिरी बार सर्वेक्षण किया था, उसको देखा था। और इसी लाइन के साथ यह पोएम समाप्त हो जाती है।